दोस्तों इसको कहते हैं कैरेर ये वाला जो पूरा है न ये वाला ये पूरा हिस्सा इसको कैरेर कहते हैं और इसके उपर होता है एक पत्ती कैरेर के पत्ती होती है इस पत्ती से ही ज्यादा सोंड नहीं आता पत्ती रहे तो अगर से पत्ती नहीं रहे तो सोंड आता भी है और आज हम क्यारियर के बारे में बताएंगे क्यारियर से तागा तूट रहा है तो कैसे ठीक करें चलिए दोस्तों पहले पिछले वीडियो में हम प्लेट शटल और नाल के पती से कैसे तागा तूटता है इसमें सब कुछ डिटेल दिया है आज हम क्यारे के बारे में बताएंगे कि क्यारेड से तागा कैसे तूटता है चली दोस्तों इस वीडियो में बने रहें और हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक आप सब्सक्राइब जरूर करें चली दोस्तों यह दिखें दोस्तों इसको कहते हैं क्यारेर राड इसको कहते हैं क्यारेर राड यह वाला क्यारेर राड है और यह वाला जो अंदर का है इसको कहते हैं क्यारेर जो ये shuttle के साथ रहता है ना इसको कहते है carrier मैं आपको ये नाल को खोल के बताऊंगा कि carrier से तागा कैसे तूटता है ये दिखें दोस्तों मैं अभी नाल खोल रहा हूँ और नाल खोले बाद आपको carrier का पुरा detail दूँगा और कैरेल में कैसे, क्या होने से तागा तूरता है, यह सब कुछ डीटेल बताऊँगा और आप करने से वो कारण को बचना चाहिए, चली दोस्तों, यह वला नाल निकल दिया मैंने, यह देखे दोस्तों, इसको कहते है carrier ये वाला जो पूरा है ना ये वाला ये पूरा हिस्सा इसको carrier कहते हैं और इसके उपर होता है एक पत्ती केरेर के पत्ती होती है इस पत्ती से ही जादा सोन नहीं आता पत्ती रहतो अगर से पत्ती नहीं रहतो सोन आता भी है और तागा भी बहुत जादा तूड़ता है और अब मैं आपको पिछले वीडियो में इससे पहले वीडियो में केरर की पत्ती दालने का भी वीडियो बना है आप मेरे वीडियो में देख सकते हैं और मैं अभी केरर में क्या प्रॉबलम होने से तागा तुड़ता है ये बताऊंगा सिर्फ चले दोस्तों इसको ऐसे फिरा लेता हूं यह देखी दोस्तों यह वाला जो हिस्सा है यह प्लेस का यह जो अंदर का प्लेस है यह वाला अंदर का जो भी प्लेस है ना इसके अंदर यह जो नट है देखिए यहां पर यह दो नट होते है कैरेर पती के यह दर नट में यहां प करना चाहिए ऐसे रफ रहा तो भी तागा तुड़ता है इसलिए इसको साफ कर लेना चाहिए साफ करने के लिए आपको मैं तीन कोली का फाइल बताया था ना पहले ऐसा वाला तीन कोली का फाइल इससे साफ कर लेना चाहिए देखिए दूस्तों इसको आईसे साफ कर लेना च चाहिए यह नट के पेस में ऐसा साफ कर लेना चाहिए और यह साफ करें बाद भी आप क्या करना चाहिए मिले तुना जो रेगमल पेपर होता है सौफली निकल जाएगा नहीं तो आपका मशीन में तागा तोड़ेगा ये पुरा क्लीन रहना चाहिए चली दोस्तों इस वीडियो में इतना ही और आपको अच्छा लगा है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और ये नाल को मैं ऐसे ही लगा लेता हूँ जैसे निका करो दूड़ी पू़े खंद स Sunday क्लिश में लगा लु़े से अना हीला में एक तोको अना ही रवखगाई गषैंज सकांझा सबूआर तो आता है स्टído चाहर